नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही गुड living channel पे। और भाई आज का जो वीडियो है वो ऐसे प्लांट के बारे में है जिसको कि आप डेकोरेशन के लिए भी लगा सकते हो और हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हो और छोटे-छोटे गमलों से आप आ, मतलब ये समझ लो होम डेकोर के लिए भी उसको काम में ले सकते हो। बहुत रफ एंड टफ प्लांट है, आपको ज़रूर लगाना चाहिए और बहुत इजी टू ग्रो है, बहुत जल्दी फैलने वाला है और बिल्कुल कुछ ही दिनों में आपकी हैंगिंग बास्केट को या आपके छोटे-छोटे गमलों को बहुत अच्छे से वो कवर कर लेगा। प्लांट तो दोस्तों बहुत सारे हैं जैसे कि आप देख रहे हो, जो कि छोटे-छोटे गमलों में या हैंगिंग बास्केट में बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन सारे के सारे प्लांट्स के बारे में एक साथ डिस्कस भी नहीं किया जाता। तो इस तरीके से भी अगर आप स्टैंड्स में उन प्लांट्स को लगाओगे तो बहुत अच्छे लगेंगे। तो मैंने तो खैर मल्टीपल लगा रखे हैं ये, और हर प्लांट के बारे में इंडिविजुअल वीडियो भी आपको मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों आज उस प्लांट के बारे में बात करेंगे जिसको कि ना तो आपको बार-बार छेड़ने की ज़रूरत पड़ेगी, एक बार लगाया छुट्टी। हाँ, उसको आप मल्टीप्लाई अपने तरीके से करना चाहो तो बिल्कुल कर सकते हो और बिल्कुल लगे हुए बहुत सुंदर लगते हैं। गर्मी हो सर्दी हो उनका कुछ नहीं बिगड़ता, हमेशा वो हरे भरे बने रहते हैं। तो चलिए चलते हैं उन प्लांट्स की तरफ जिनके बारे में मैं बात कर रही हूँ। और बहुत सुंदर प्लांट है दोस्तों, पता नहीं आप लोग उसके बारे में पहले से जानते हैं नहीं जानते हैं। हाँ, इन प्लांट्स की तरह ही आप उनको आ, मतलब जो आजकल स्टैंड्स आए हैं उनमें भी लगा सकते हो और बिल्कुल बहुत अच्छे लगेंगे वो लगे हुए भी। और डिवाइड करने के तरीके मैं आपको उसको बताऊंगी कि आपने उसको डिवाइड कैसे करना है। इन प्लांट्स को तो खैर हम कटिंग से डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन वो प्लांट दोस्तों कटिंग से मल्टीप्लाई नहीं होगा, उसके बल्ब होंगे जो कि आपको निकाल निकाल के, और इतनी जल्दी इसके बल्ब मल्टीप्लाई होते हैं ना कि आप देखते रह जाओगे और आप कितने ही सारे प्लांट इन प्लांट से बना सकते हो। तो ये आपके सामने है दोस्तों asparagus के प्लांट। asparagus की कई वैरायटीज होती हैं। एक होती है कांटेदार वाइन वाली, लंबी चढ़ जाती है वो, जो कि मैंने आपको कई बार दिखा रखी है। पाइप वगैरह के सहारे आप आ, उसको चढ़ा सकते हो, या कोई ऐसा कॉर्नर है जिसको कि आप छुपाना चाहते हो उस तरीके से भी आप उसको लगा सकते हो, लेकिन उसमें कांटे होते हैं। ये अच्छी इसलिए भी है क्योंकि एक तो ये बहुत जल्दी ग्रो होती है, डेकोरेशन के काम आती है, और दूसरा दोस्तों इसमें कोई कांटे भी नहीं होते। बहुत सॉफ्ट सी ग्रास है ये एक तरह तरीके से asparagus की, और इसमें कांटे भी नहीं है। और जिन लोगों को दोस्तों आलस आता है बार बार प्लांट बदलने से, तो उनके लिए तो ये बेस्ट है। ये देखो मैंने भी हैंगिंग बास्केट में ही लगा रखी है। हाँ, इस टाइम इसका इतना ज़्यादा ग्रोइंग टाइम नहीं है, लेकिन फिर भी ये कभी ख़राब नहीं होगी, हमेशा गर्मी सर्दी ऐसे ही बनी रहेगी। गर्मियों में तो बहुत फैलती है ये। अभी तो इसकी हल्की फुल्की सी ये थोड़ी सी आप ड्राइड सी ब्रांचेस देख रहे हो, तो ये झड़ जाएंगी धीरे धीरे, जैसी हवा चलती है कुछ होता है या हाथ लगाते हो आप, पानी देते हो, तब ये झड़ती रहती हैं।
तो ये इसलिए भी सुंदर है दोस्तों क्योंकि जैसा कि मैं बता रही हूँ, कुछ plants की ग्रोथ हमारी गर्मियों में रुक जाती है, तो इसके साथ ऐसा कुछ नहीं होता, आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि इसकी ग्रोथ रुकी हुई है। वैसे रुकी हुई है सर्दियों में, इतनी ज़्यादा ग्रो नहीं कर रही, सारे साल भर तो ये ग्रो होती रहती है, लेकिन ग्रोथ ना होने के बाद भी आपका, आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि ये ग्रोथ नहीं कर रही, क्योंकि इसकी कोई भी पत्ती पीली नहीं पड़ेगी, हल्की फुल्की सी जो पत्तियां झड़ेंगी उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा और जो ब्रांचेज झड़ेंगी, लेकिन फिर भी आपका ये प्लांट हमेशा हरा भरा बना रहेगा। और ये देखो मैंने भी बास्केट में ही लगा रखी है ये, और ये कोको कोयर की बास्केट दोस्तों मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि इसमें ज़्यादा ग्रो करती है। लगा तो मैंने बहुत सारी चीज़ों में रखी है, ये सब में अच्छी चल रही है, लेकिन इसमें जो इसके बल्ब अच्छे से ग्रो होते हैं ना, जो एरिएशन मिलती है बल्ब को कोको कोयर की बास्केट में नीचे से हवा मिलती है, देखो लग तो इसमें भी ठीक रही है, है ना, लेकिन कोको कोयर की बास्केट में कुछ ज़्यादा ही ग्रोथ होती है इसकी। बल्कि मैंने इसकी कटाई छटाई अभी कुछ दिन पहले कर दी थी, लेकिन फिर भी ये देखो कितनी ज़्यादा ग्रो कर रही है, है ना, बिल्कुल नीचे तक लटक रही है। मैंने इसकी शेप भी दे दी थी गोलाई से वाली, लेकिन फिर भी ये खूब अच्छी खासी ग्रो कर रही है। तो मुझे कोको कोयर में लगी हुई ज़्यादा अच्छी लगती है ये, क्योंकि एक तो नीचे से ना और ऊपर से भी रूट्स को जो इसके एरिएशन मिलनी चाहिए ना, वो इसको मिलती है। इसकी रूट्स जो है वो फंस जाती हैं बिल्कुल कोको कोयर में, और हल्का फुल्का जो आ, मतलब मॉइस्चर इसको लेना होता है ना, वो कोको कोयर से लेती रहती है ये, क्योंकि कोको कोयर ऐसा है दोस्तों कि बहुत देर तक मॉइस्ट भी रहता है, गिल्ला रहता है। और इसको लगाने के दोस्तों तरीके मैंने बहुत बार बता रखे हैं। इसके बल्ब बिल्कुल बाहर भी कई बार तो निकल आते हैं, उनको भी आप सेपरेट करके नए plants बना सकते हो। तो ये बहुत सुंदर प्लांट है अगर आप डेकोरेशन के लिए लगा रहे हो तो। और इस तरीके से भी दोस्तों सेरेमिक के अगर आपके पास कुछ भी है लटकाने वाले समझ लो, या पोट्स हैं, या हॉरिजॉन्टल भी आपके पास गमले हैं, उनमें भी ये शैलो पोट्स हैं, उनमें भी ये बहुत अच्छे चलते हैं। अभी मैं दिखाऊंगी आपको कि छोटे-छोटे गमलों में भी ये खूब अच्छे से चल रही है। और इसमें तो खैर आप देख ही रहे हो, कोको कोयर वाली में तो ये खूब अच्छे से चल भी रही है और खूब इसने चारों तरफ से बास्केट को कवर भी कर रखा है। तो भाई सबसे पहले तो मैं सजेस्ट करूंगी इसके लिए कोको कोयर की बास्केट, क्योंकि जो दोस्तों इसके बल्ब होते हैं ना, फिर उसमें से जो रूट्स निकलती है, तो उनके लिए ज़्यादा मॉइस्चर भी ज़रूरी नहीं होता, क्योंकि सबसे पहली बात तो खुद ही वो बल्ब जो है मॉइस्चर से भरे हुए होते हैं। तो इससे क्या होता है, पानी भी छन के नीचे निकल जाता है और जितना हल्का फुल्का मॉइस्चर इस प्लांट को ज़रूरी होता है उतना उसमें कोको कोयर में बना भी रहता है और बहुत लंबे टाइम तक। क्योंकि गर्मी में दोस्तों, अभी तो चलो सर्दियों का टाइम है, इतना ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन गर्मियों में भी एक मॉइस्चर लेवल प्लांट में बना रहता है। और भाई इस तरीके से भी आप इसको लगा सकते हो। जब मैंने बकेट में ये प्लांट लगाए थे तब मैंने आपके साथ शेयर भी किए थे, और ये भी देखो कितने भर गए हैं।
और इसके साथ साथ दोस्तों मैंने इन बकेट्स में पर्सलेन portulaca भी लगा रखे हैं, उनकी कटाई छटाई कर रखी है, जब टाइम आएगा तो वो भी फूल देंगे। तो गर्मियों में आप ऐसे भी कर सकते हो जैसे मैं आपको बता रही हूँ कि आपको हरा हरा सा पसंद नहीं है तो ये समझ लो ये गर्मियों वाले हल्के फुल्के पौधे लगा के भी आप इसको कवर कर सकते हो। इधर से ग्रीनरी पूरी ऐड करेगी आपकी जो ये asparagus की फर्न है, और दूसरा बीच बीच में से जब फूल निकलेंगे ना तो वो भी बहुत अच्छे लगेंगे। तो ये भाई प्लांट मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत सुंदर लगता है देखने में जब भी मैं garden में आती हूँ। और इसका दोस्तों कोई भी सीज़न नहीं होता, आप जब मर्जी इसके बल्ब निकाल निकाल के डिवाइड कर सकते हो। जैसे भी जैसे ही आपके पास कुछ भी अरेंजमेंट होती है गमलों की या हैंगिंग बास्केट की, उसमें आप ज़रूर लगा सकते हो। और जिसको ज़्यादा शौक है भाई फूल पौधों का, तो फिर इसके साथ साथ आप गर्मियों के भी पौधे लगा दो। जैसे अब आगे गर्मी आएगी, पर्सलेन portulaca भी लगा देना, और जब उनका सीज़न आउट हो जाएगा तब वो अपने आप ही ख़त्म हो जाएंगे, रूट्स रह जाएंगी, फिर से दोबारा ग्रो हो जाएंगे। तो ये प्लांट बहुत अच्छा है, जिसके पास नहीं है ज़रूर लेके आना, एक बार ले आओ बस, फिर आप इसको मल्टीप्लाई अपने तरीके से करते रहना। और भले ही दोस्तों आप एक दो इसके बल्ब लगा दो, लेकिन कुछ ही दिनों में देखोगे कि मिट्टी में ना बहुत सारे मल्टीप्लाई हो गए हैं वो बल्ब, और फिर आप इसको धीरे धीरे निकाल निकाल के डिवाइड भी कर सकते हो। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसके प्लांट बिल्कुल भी नहीं ख़राब होते अगर आप इनके साथ छेड़खानी करते हो या इसके बल्ब को डिवाइड करते हो, या आपको ऐसा लगता है कि ये ओवर ग्रो कर रहे हैं, तब भी बहुत अच्छे से चलते हैं ये। ये देखो मैंने इस तरीके से भी इनको लगा रखा है, जैसे मैं उस साइकिल स्टैंड में आपको बता रही थी ना, तो इस तरीके से भी आप इससे डेकोरेशन कर सकते हो, बहुत अच्छे लगते हैं प्लांट। अब देखो इसकी खाली इसकी वजह से कितनी भरी भरी सी लग रही है साइकिल, है ना। तो अगर आपके पास आयरन के स्टैंड है उन पे भी आप बीच बीच में इस प्लांट को रख सकते हो। और देखो ये और इसका गमला मैं आपको दिखाऊंगी ना, आप यकीन नहीं मानोगे कि इतने छोटे से गमले में चारों तरफ कैसे फैल रहा है। और जबकि पीछे मैंने इसकी कटाई छटाई भी कर दी थी, नहीं तो ये बिल्कुल नीचे तक फैली हुई थी, साइकिल का तो मुंह भी नहीं दिख रहा था। तो बहुत सुंदर प्लांट है जिसको हरियाली का शौक है और ज़्यादा मतलब ये भी नहीं चाहता वो बंदा कि मैं छेड़खानी करूँ पौधों के साथ, तो उसके लिए तो बेस्ट है भाई। एक बार लगाई छुट्टी और फिर आपकी अपनी मर्जी है, इसको डिवाइड करते रहो। तो देखो इस स्टैंड में लगा हुआ कितना अच्छा लग रहा है, सारी आ, मतलब स्टैंड का इसने लुक ही बदल दिया है। तो इसको आपको ज़रूर लगाना चाहिए, बहुत इजी टू ग्रो। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, गर्मियों में ड्राउट रेजिस्टेंट है। ये नहीं है कि इसको पानी नहीं मिलेगा तो इसका प्लांट सूख जाएगा, ऐसे ही हरे भरे बने रहेंगे। और बरसात जब पड़ती है या फुहार के साथ आप इसमें पानी दोगे ना पाइप से, तो वो इसको ज़्यादा अच्छा लगता है। बजाय बजाय कि हम इसमें भर भर के पानी दे दें, इसको स्प्रिंकल करके जब हम पानी देते हैं, शावरिंग सी करते हैं, तो वो इसको ज़्यादा अच्छी लगती है asparagus को, बजाय कि इसके पोट को ही पानी से भर दिया जाए। क्योंकि मैंने जैसे कहा है कि बल्ब होते हैं इसके तो वो ख़राब हो जाएंगे। और ये देखो, ये एक हॉरिजॉन्टल पोट है मेरे पास, तो ये रोहियो के भी कितने फैल रहे हैं। और रोहियो से पहले दोस्तों इसमें asparagus ही लगी हुई थी और अब तो ये रोहियो ने ही पूरा कवर कर लिया है गमला। तो इस तरीके से भी आप मिक्स एंड मैच करके प्लांट लगा सकते हो, जैसे मैंने हॉरिजॉन्टली लगा रखे हैं ये। और एंट्रेंस वगैरह पे आप रखते हो जहाँ खूब गर्मी पड़ती है, तो वहाँ देखो रोहियो के भी ख़राब नहीं होंगे और नए asparagus के होंगे, और दूसरा हरियाली भी आपके गेट पे बनी रहेगी। ऐसे भी कर सकते हो आप। तो आज का वीडियो दोस्तों इसी प्लांट के ऊपर था और मुझे अच्छा लगता है, और जिसके घर में है ना ये प्लांट, वो भी मुझे कमेंट करके बताना कि आपको भी अच्छा लगता है ये प्लांट या नहीं। और भले ही चाहे दोस्तों इसमें फूल भी नहीं आते, लेकिन इसकी खूबसूरती ऐसे जब ये कवर करता है ना सारे गमले को या पोट को, तब बहुत सुंदर लगता है देखने में। बिल्कुल हरा हरा सा एकदम एकदम फ्रेश ग्रीन कलर है इसका। और जैसा कि मौसम आजकल चल ही रहा है, धूप निकल नहीं रही है अभी हमारे यहाँ, तो इतना ज़्यादा ग्रीन कलर <laughs> आपको दिख नहीं रहा होगा, कैमरा इतना जस्टिफाई नहीं करेगा इस प्लांट को। और तो दुनिया भर के ऑप्शन है आपके पास, जैसे आप देख ही रही हो, जो जो मैं करती रहती हूँ मिक्स मैच करके। तो कैसे भी आप अपना garden तैयार कर सकते हो, ये आपकी अपनी चॉइस है कि आपने क्या करना है अपने garden में और कौन-कौन से पौधे लगाने हैं, कौन से आपको ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो बस यही आज का वीडियो था asparagus के ऊपर। जिसके पास नहीं है वो ज़रूर लेके आओ, और जिसने मल्टीप्लाई करना है अभी तो इसके सोइल के नीचे बल्ब होंगे, उनसे आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। और भी दुनिया भर के हैं, कैलेन कोई है हैंगिंग बास्केट के लिए, वो भी अच्छे लगते हैं। बेबी सन रोज़ है, वो भी अच्छे लगते हैं लटकते हुए। अभी तो इनकी ग्रोथ कुछ कम सी हो रही है, नहीं तो पूरा सारा ही इन्होंने कवर कर रखे थे ये स्टैंड। तो ये देखो जो भी मैंने लगा रखे हैं। मैं तो ऐसे ही चलते फिरते दोस्तों कोई भी मुझे ओवरग्रो दिखता है उसकी कटिंग ऐसे ही लगा देती हूँ। और आप भी ऐसी करते होगे जिसको gardening का शौक है, है ना। कई बार हम garden में ऐसे ही घूम रहे होते हैं तब भी हम कुछ ना कुछ करते रहते हैं और वो प्लांट तैयार हो जाते हैं, बस ऐसी garden हरा भरा बना रहता है। तो उम्मीद है आज का वीडियो, आज का टॉपिक और आज का प्यारा सा प्लांट आपको अच्छा लगा होगा। और बिल्कुल दोस्तों यहाँ तक अगर आपने वीडियो देखी है तो इसका मतलब आपको अच्छी लगती है, तो लाइक ज़रूर किया करो। और वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको भी करके रखा करो। और अपने जैसे लोगों के साथ दोस्तों शेयर भी किया करो, ताकि औरों को भी अच्छे अच्छे पौधों के बारे में नॉलेज मिले। नर्सरी में जाके एकदम से वो घबराए ना कि हम क्या लें क्या ना लें, है ना। एक पर्टिकुलर प्लांट को सोच के अगर जाएंगे तो वो मिलेगा भी और उससे मिलते जुलते भी फिर लेके आओगे, अगर आपको नाम और उसका रख रखाव पता होगा तो। और बिल्कुल दोस्तों पौधे किसको नहीं अच्छे लगते, सबको अच्छे लगते हैं फूल पौधे।
तो बस वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बस अपना भी ध्यान रखो, अपने पौधों का भी, और इसी तरीके से सुंदर सुंदर फूल पौधे लगाते रहो, अपना garden हरा भरा और रंग बिरंगा बनाए रखो। Thank you very much.